उत्तर प्रदेश के पीलीभीत से बीजेपी सांसद वरुण गांधी पिछले कुछ महीनों से अपनी ही पार्टी की सरकार पर हमलावर बने हुए हैं। महंगाई का मुद्दा हो या फिर सेना भर्ती का मामला, हर मुद्दे पर उनके निशाने पर मोदी सरकार रही है। इसी कड़ी में वरुण गांधी ने एक बार फिर से मोदी सरकार पर निशाना साधा है। अपनी ही पार्टी पर कटाक्ष करने में मशहूर बीजेपी सांसद वरुण गांधी ने इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फ्री की रेवड़ी वाले बयान पर तंज कसा है और पूछा है कि सरकारी खजाने पर पहला हक किसका है। वरुण गांधी ने शनिवार को ट्वीट कर लिखा, जो सदन गरीब को 5 किलो राशन दिए जाने पर धन्यवाद की आकांक्षा रखता है, वही सदन बताता है कि 5 वर्षों में भ्रष्ट धन पशुओं का 10 लाख करोड़ तक का लोन माफ हुआ है। मुफ्त की रेवड़ी लेने वालों में मेहुल चौकसी और ऋषि अग्रवाल का नाम शीर्ष पर है। सरकारी खजाने पर आखिर पहला हक किसका है? वरुण गांधी ने वित्त राज्य मंत्री भागवत के कराड़ द्वारा सदन में पेश डेटा को भी ट्वीट में साझा किया। इसमें उन्होंने बताने की कोशिश की कि सरकार ने पिछले कुछ सालों में अरबपतियों को करोड़ों के लोन दिए और वे देश छोड़कर भाग निकले। दरअसल हाल ही में संसद में BJP के सांसद निशिकांत दुबे ने कोरोना काल के दौरान देश के 80 करोड़ गरीब लोगों को मुफ्त राशन उपलब्ध कराए जाने को लेकर मोदी सरकार की तारीफ की थी। तो इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक सभा में कहा था कि फ्री की रेवड़ी वालों से सावधान रहना चाहिए। अब इसी को लेकर वरुण गांधी ने अपनी ही पार्टी को कटघरे में खड़ा कर दिया है।